Hello friends, hi, my name is Rothar, Rothar Jealous is my name और स्वागत है आपका इस चैनल सेगमेंट पे। तो अगेन ST वाले स्टूडेंट के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। अगर आप एक ST स्टूडेंट हो, राइट, या फिर यहाँ पर आप ड्रॉप लिया हुआ है, आपने MBBS की प्रिपरेशन कर रहे हो, या फिर नेक्स्ट ईयर जो अभी आने वाला है उसमें एग्जाम देने वाले हो इस साल, राइट, मई जून में। सो अब आपको एक चीज यहाँ पर समझने की जरूरत है कि कितने नंबर आखिर हमें यहाँ पर लाने होंगे, किसमें, NEET में कितना स्कोर लाना होगा, कितनी रैंक लानी होगी, किस कैटेगरी में, ST category में। तो देखो हमने यहाँ पर एससी कैटेगरी के कवर किए, ओबीसी कैटेगरी कवर किए, जनरल कैटेगरी कवर किए, पीडब्ल्यूडी कैटेगरी कवर किए। सो ऑल इंडिया कोटे में हम आपको एक रफ आइडिया दे देते हैं कि इस साल क्या कट ऑफ गया हुआ है, राइट, ताकि आपको उन तमाम बच्चों को डायरेक्टली इनडायरेक्टली मदद हो सके, वो समझ सके कि आखिर कितने नंबर लाने होंगे। सो अगर हम एम्स दिल्ली की बात करें तो 4000 नंबर पर क्लोज हो गया था, 4820 पर ये रैंक थी ऑल इंडिया रैंक पर, क्योंकि एम्स ऑब्वियसली माना जाता है एम्स दिल्ली, लेकिन आपको यहाँ पर देखोगे कि आपको 30 30 40 40 हजार 50 50 हजार की रैंक पे मिले हैं कॉलेजेस, तो उनके बारे में हम डिटेल बात करेंगे। हम ये भी बात करेंगे कि लास्ट कितना गया हुआ है। तो जैसे कि आप देख सकते हो मौलाना आजाद Medical College में सात हजार में कहीं ना कहीं क्लोज हो गया ST category, you know JIPMER Pondicherry में बारह हजार पे क्लोज हो गया, एम्स जोधपुर में यहाँ पर पंद्रह हजार पे क्लोज हो गया, एम्स भोपाल में आप देख रहे हो कि उन्नीस हजार पे क्लोज हुआ है। लेडी हार्डिंग्स बड़ा बेहतरीन कॉलेज है, यहाँ पर बाईस हजार में क्लोज हो गया है, ओनली गर्ल्स के लिए हमने बताया था आपको। एम्स ऋषिकेश सत्ताईस हजार पे, एम्स भुवनेश्वर सत्ताईस हजार पर क्लोज हो गया है। अगर हम बात करें एम्स रायपुर तो यहाँ पर पैंतीस हजार पे क्लोज हो गया है। जिपमेर कर्लीकर में जो है वो अड़तीस हजार पर, एम्स पटना यहाँ पर अड़तीस हजार पर क्लोज हो गया है। सो एम्स नागपुर जैसा कॉलेज जो आप यहाँ पर देख रहे हो बयालीस हजार पर क्लोज हो गया है। एम्स भटिंडा तिरतालीस हजार पर क्लोज हो गया है। एम्स मंगलागिरी यहाँ पर हम बात करें तो पैंतालीस हजार पर क्लोज हो गया है। एम्स राजकोट की बात करें तो उनचास पचास हजार समथिंग पर क्लोज हो गया है। एम्स अगर आप देखोगे अलग अलग हमने दे रखा है, एम्स रायबरेली में तिरपन हजार पे गया है, एम्स गोरखपुर यहाँ पर चौवन हजार पे गया है, राइट। अगर हम एसएन Medical College आगरा की बात करें तो ये भी चौवन हजार पे गया है। तो ये सारे एम्स हो गए। इसके अलावा कुछ जो ऑल इंडिया कैटेगरी की बात हो रही है, स्टेट कैटेगरी से बात नहीं कर रहे हैं हम, ऑल इंडिया कैटेगरी से ST वालों को कितने यहाँ पर नंबर लाने होंगे, कितनी रैंक लानी होगी, राइट, ताकि आपको एक टॉप कॉलेज मिल जाए, यहाँ से आपको पता चल जाएगा। एम्स गुवाहाटी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर छप्पन हजार पे क्लोज हो गया है। अगर हम बात करें यहाँ पर गवर्नमेंट Medical College पाली की तो अंठावन हजार पे क्लोज हो गया है, राइट। अगर हम बात करें और दूसरे कॉलेजेस की तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर राजेंद्र इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल रांची में जो इकसठ हजार पर क्लोज हुआ है, Medical College बड़ौदा यहाँ पर इकसठ हजार पे ये भी क्लोज हुआ है। कुछ और नीचे से ले आते हैं, एम्स जम्मू जैसा तिरसठ हजार तक गया हुआ है। कुछ और नीचे आते हैं हम पीडीबीटी शर्मा you know जो रोहतक में है उस कॉलेज की बात करें तो छियासठ सड़सठ हजार की रैंक में क्लोज हो गया है। गवर्नमेंट Medical College अगर हम बात करें इसकी बारामती की, तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि सत्तर हजार तक गया हुआ है ये ST category में। एसएस Medical College रीवा की बात करें तो यहाँ पर तिहत्तर हजार में गया हुआ है। अगर हम बात करें यहाँ पर देख पा रहे हो आप गुवाहाटी Medical College की, तो अस्सी हजार की रैंक में गया हुआ है, राइट। सो ये एससी कैटेगरी में अगेन हम यहाँ पर आपको क्लियर कर दें। अब अगर हम बात करें कि ऑटोनोमस स्टेट Medical College Pratapgarh में जो है नब्बे हजार पे गया हुआ है, राइट। सो All India कोटे से भी अच्छी खासी आपकी मतलब एक हजार, एक लाख प्लस रैंक गई हुई है। So Jawaharlal Nehru Medical College AMU Aligarh जो है कहीं ना कहीं इसकी सबसे ज्यादा रैंक गई हुई है, राइट। गवर्नमेंट Medical College Virudhunagar में जो है इसकी रैंक गई हुई है एक लाख दो हजार पांच सौ नब्बे और ये सबसे कम रैंक थी। सो, अगर हम घुमा फिरा के बात करें तो government Medical College Nilgiri, right, और विरुधम नगर की बात करें तो ये एक लाख प्लस तक की रैंक में मिले हुए हैं। ST category में किसको मिले हुए हैं? मतलब अगर आपकी रैंक एक लाख के अंदर है, ST में हो, तो आपको यहाँ पर All India कोटे से कोई ना कॉलेज, कोई ना कोई कॉलेज जरूर मिल जाएगा। सो मेक श्योर अगर आप इसकी प्रिपरेशन कर रहे हो और ST category में हो तो एक प्लस पॉइंट होगा आपके लिए, क्योंकि जनरल वालों के लिए यार ये तो यहाँ पर तीस हजार के अंदर ही क्लोज हो जाता है सबको, राइट। तीस हजार में बोल रहा हूं, बहुत बोल दिया। So make sure this thing कि आपके पास एक ब्रह्मास्त्र है, ST कोटा है, तो उसका अगर सही तरीके से यूज करोगे तो ये सारे बेनिफिट आपको हो रहे होते हैं, राइट। आपने देखा अभी हमने पीडब्ल्यूडी में देखा, उसमें आप देखोगे कि you know अब जितना पीडब्ल्यूडी वालों को, हैंडीकैप्ड वालों को फायदा मिलता है, आपको उससे ज्यादा कई बार मिल जाता है benefit. So make sure this thing कि ST वालों के लिए हर जगह बेनिफिट है, यहां पर भी बेनिफिट साफ नजर आ रहा है। काउंसलिंग में अगर हम कंपेयर करेंगे ओबीसी वालों को कोई यहां पर बेनिफिट नहीं मिला है। अभी नेक्स्ट वीडियो आप देखिएगा ओबीसी वालों की, तो आपको समझ में आएगा कि कितना अच्छा आपको यहां पर बेनिफिट मिल रहा है इस कोटे से। लेकिन अगर आप उस कोटे का यूज नहीं कर पा रहे हो फिर भी, तो यार कहीं ना कहीं आपको देखो कि कहां कमी है, राइट, आपकी कहां उस सारी चीजों में कुछ कमी रह रही है। क्योंकि अगर आप थोड़ी बहुत अच्छे से मेहनत करते हो ना, 480 नंबर लाना इस नंबर पे ना मध्य प्रदेश में प्राइवेट कॉलेजेस भी नहीं मिलता है। और इस साल भी यही हालत हुआ है, 480 नंबर पर प्राइवेट कॉलेजेस भी नहीं मिलता है जनरल वालों को, right. So yes, private colleges भी नहीं मिलता है जिनकी फीस यहां पर 80-80 लाख होती है, 60-60 लाख होती है, और आपको यहां पर 480 नंबर पे मिल रहा है। So make sure this thing, और यहां पर इस चीज का प्लस पॉइंट उठाइए, फायदा उठाइए, कुछ 500 नंबर का टारगेट करिए ST category में, अगर आप इजीली हाथों हाथ ले लिए जाओगे। राउंड टू मोपअप राउंड तक आप 450 नंबर भी आपको आ रहे हैं तो कोई ना कोई कॉलेज जरूर मिल जाएगा। Thank you very much, thanks a lot, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.